जय माता दी दोस्तों, world best magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि पूजा के समय दीपक की लौ में फूल बनने का क्या मतलब होता है। पुराणों में पूजा के समय घी और तेल का दीपक जलाने के बारे में कहा गया है। घर में जब भी पूजा होती है तो दीपक जरूर जलाया जाता है। दीपक जलाने का मतलब होता है कि अपने जीवन से अंधकार हटाकर प्रकाश फैलाना। दीपक प्रकाश और ज्ञान का प्रतीक होता है, इसीलिए कहा जाता है कि पूजा में दीपक जलाकर हम अंधकार को अपने जीवन से बाहर करते हैं। ऐसा करने से व्यक्ति पर अग्निदेव प्रसन्न होते हैं और उसे जीवन में कई तरह की परेशानियों से भी बचाते हैं। दोस्तों, कभी-कभी पूजा के समय दीपक में एक फूल सा बन जाता है, तो इसका क्या मतलब होता है और इसका क्या संकेत है? तो आपको बता दें कि दीपक की लौ में फूल बनने का मतलब है कि आपकी पूजा आपके इष्ट देव तक पहुंच रही है। अगर दीपक की लौ में फूल बनता है तो ये आपकी पूजा आपके इष्ट तक पहुंचने का संकेत है और उनकी कृपा दृष्टि आपके ऊपर होने वाली है। वो किसी न किसी रूप से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से आपके साथ हैं और आपके कार्यों में आपकी सहायता कर रहे हैं और आपके हर कार्य को बना रहे हैं। इसीलिए आगे से जब कभी पूजा के समय आपके दीपक की लौ में फूल बने, तब उसी समय आप अपनी मनोकामना ईश्वर से जरूर कहें। ऐसा करने से आपकी जो भी इच्छा है वह जरूर पूरी होगी, क्योंकि इस समय आपका कनेक्शन ईश्वर के साथ हो चुका है। आप जो कुछ भी प्रार्थना ईश्वर से कहेंगे वे उसे जरूर सुनेंगे। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।